धर्मेंट टाकिया नाम के दुशकर्मी को पुलिस ने सलाखों के पीछे पहुँचा दिया है। इस दुशकर्मी ने अपने ही पडोस में रहने वाली नावालिक लड़की के साथ दुशकर्म की घटना को अंजाम दिया था। पुलिस के हिरासत में है और नियाले में पेश करने के बाद उसे कोट के आदेश पर जेल फेश दिया गया है। गलत काम करने लगा। बालिका के चिलनाने पर उसकी मा दोड़कर बाहर आई, मा को आता देखकर आरोपी धर्में बालिका को छोड़कर भाग निकला। बालिका की रिपोर्ट पर थाना हरन गाओ में धारा चौसट एक पैसट एक एक सो सेंट दो बियनेस और तीन बटए चार पासको एक्ट में मामला पंजिवत किया गया है। देवास पुलिस अधिक्षक संपत उपाध्याय कन्नौद अत्रिक पुलिस अधिक्षक आकाश भूरिया कन्नौद स्ट्योपी के तन अदलख के निर्देशन पर आरोपी की तलाश के लिए टीम गठित की गई जिसमें आरोपी धर्में टाकिया को 28 अगस 2024 को गरफतार कर न साइबर सेल के सचिन की महत्वपूर्ण भूमिका रही अदलख की गई पीड़ता और उसके परिजनों का मेडिकल करवाया गया और उनको सुरच्छी तरूप से उनके घर छोड़ा गया उनकी तवियत का ख्याल रखा गया तीम गठित की गई और साइबर सेल की मदब से देवास के आरोपी की तलास की गया आरोपी को अज गरफत आप देख रहे हैं, डखल नियूट